आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉडकास्ट लेकर आए हैं, तो पॉडकास्ट को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा और वो हमें कहाँ से मिला है और इसका क्रेडिट हम किसको देंगे वो भी बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो पॉडकास्ट के एंड तक बने रहिएगा। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे कि मेरी आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। और साथ ही साथ इस वाले पॉडकास्ट में स्क्रीन पर ध्यान रखिएगा, स्क्रीन को भी देखिएगा, क्योंकि क्योंकि हम बिना प्रूफ के कोई भी काम नहीं करना चाहते। ये कहाँ से हमें मिला है या क्या प्रूफ है वो भी आपको स्क्रीन पर साथ साथ देखना है, क्योंकि हम बिना किसी चीज़ के लिए ना क्लेम नहीं लेना चाहते हैं। सो इसलिए प्लीज़ स्क्रीन पर भी ध्यान रखिएगा। तो एक हमें एक पोस्ट मिला है। एक्चुअली मैं पॉडकास्ट बनाने के लिए बैठी थी, क्योंकि आपने देखा अभी मेरा जो है थोड़े से ही पॉइंट कवर हुए थे, पॉइंट बहुत सारे बाकी थे जो हमने कल video एक अपलोड की थी, लेकिन उसके कुछ पॉइंट बाकी थे। लेकिन सडनली मेरे फ़ोन की एकदम से टोन बजी और मुझे नोटिफिकेशन मिली। अब नोटिफिकेशन मिली तो मैंने वहाँ जाकर देखा तो वो जो नोटिफिकेशन थी वो थी हमारे यानी कि रेडिट कम्युनिटी की। मैंने वहाँ पर जाके चेक किया तो मुझे ये एक पोस्ट नज़र आई जिसका मैं ये स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, तो प्लीज़ स्क्रीन की तरफ देखिए। तो ये एक पोस्ट है जिसमें कुछ लिखा हुआ है, चलिए हम आपको इसको पढ़कर बताते हैं। इसमें भी कुछ चीज़ें हैं जो डब्बा की पास्ट लाइफ और प्रेजेंट लाइफ के कुछ खुलासे हैं, जो कि हम अपने बेसिस पे नहीं बोल रहे हैं, रेडिट के बेसिस पे बोल रहे हैं। तो मैं इस पूरे पॉडकास्ट का क्रेडिट जो है वो रेडिट को देना चाहूँगी। देखिए भाई, इससे पहले भी रेडिट पर एक पोस्ट हुआ था और वो जो पोस्ट था वो बहुत लंबा चौड़ा पोस्ट था और वो जो पोस्ट था वो मैडम के लिए था। किसी ने लंबा चौड़ा सा एक लेटर जो है वहाँ पर लिखा हुआ था, जो कि ये था कि पर्पसली किया गया है जिससे कि मैडम उसको पढ़े, क्योंकि ये तो अब सभी लोग जान चुके हैं कि रेडिट पर ये तीनों लोग एक्टिवेट रहते हैं हमेशा ही और वहाँ से ही सारी चीज़ें ना केवल रीड करते हैं बल्कि उन पर अपने ब्लॉग्स में इस्तेमाल भी करते हैं और उनके रिप्लाई भी करते हुए नज़र आते हैं। तो वो जो पोस्ट था वो मैडम के लिए था और कुछ मासूम रिश्ते के लिए था और उसके बाद दो दिन तक वो पोस्ट पड़ा रहा। जस्ट थर्ड डे हुआ ही था या मुझे नहीं पता कि दूसरे दिन के शाम तक ही वो पोस्ट जो है वहाँ से डिलीट कर दिया गया और सिर्फ रह क्या गया था, जो लोगों ने सवाल उठाए थे उन पोस्ट पर या उनसे जो भी सवाल पूछे गए थे तो वो सवाल वहाँ पर रह गए और जो उनके जवाब थे वो सारे के सारे डिलीट हो गए। क्यों डिलीट हो गए? क्योंकि जिन्होंने भी वो पोस्ट किया था और फिर जब उनसे सवाल पूछे गए थे और उन्होंने जब उनके रिप्लाई किए थे तो उन्होंने अपनी आईडी डीएक्टिवेट कर दी थी या फिर अपने सारे कमेंट और वो पोस्ट जो है डिलीट कर दिया गया था। क्यों तो वो पोस्ट किया गया था अल्लाह जाने, क्यों वो डिलीट कर दिया गया था ये भी भाई वो बेहतर जाने या अल्लाह बेहतर जाने। और इसमें भी कितनी सच्चाई है इसका हम पूरी तरह से दावा नहीं कर सकते, क्योंकि मैं इसीलिए यहाँ प्रूफ के तौर पर ये स्क्रीनशॉट यहाँ पर शेयर कर रही हूँ, वहाँ पे किस तरह की क्या बातें हो रही हैं और वो पोस्ट क्या था, चलिए आपको पढ़कर बताते हैं। तो ये जो पोस्ट है ये भी मुझे लग रहा है एक तरीके का ये भी किसी के लिए ओपन लेटर है। और ये जो लेटर है ये किसके लिए है? यस, हमारी डब्बा मैडम के लिए। वो जो लेटर था वो हमारी मैडम के लिए था और ये हमारी डब्बा मैडम के लिए था। तो साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है बड़े बड़े कैप्शन में, डब्बा इधर आओ। तो ये थी शुरुआत और उसके बाद लिखा है डियर डब्बा, पॉइंट टू बी नोटेड, उन्होंने भी डब्बा कहकर ही पुकारा है। और आगे वो लिखते हैं, आप में अगर दम है तो भाभी के मासूम रिश्ते के बारे में बताओ, और साथ ही साथ जितने तुम्हारे चक्कर थे भिलाई, मोदाहा, टाटा, मुंबई में, उन सब की भी लव स्टोरी आज यहाँ खोलता हूँ मैं। पॉइंट टू बी नोटेड, खोलता हूँ मैं। और स्पेस देकर नीचे लिख दिया गया तुम्हारा पुराना मजनू फ्रॉम मोदाहा, और एक किस वाला इमोजी भी लगाया गया है। तो ये स्क्रीनशॉट मैं वापस से अटैच कर रही हूँ, प्लीज़ एक दफ़ा स्क्रीन पर ज़रूर ध्यान दें। और फिर अपनी ही पोस्ट के नीचे फिर उन्होंने एक कमेंट किया हुआ है, मैं चैलेंज करता हूँ इनको कि ये आए और सफाई दें, और फिर हम भी लंबरदार हैं, पॉइंट टू बी नोट, लंबरदार हैं मोदाहा के, छोड़ेंगे नहीं, सब सच आ जाएगा। इनका भाई आमिर हम, भी हमारे साथ है। आओ डब्बा फनी को लेके फिर तुम्हारी पुरानी लव स्टोरियों को खोलते हैं आज विस्तार के साथ। फिर उसी कमेंट के नीचे किसी ने कमेंट किया, दीदी डर गई, अब नहीं आएगी, बट आप हो यहाँ तो कुछ इन्फॉर्मेशन देकर जाओ, अदरवाइज़ आप भी कोई फेंकू ही हो। फिर किसी ने उसी पॉइंट पोस्ट को हाईलाइट करके कहा है, OP spill the tea, neha faizi को एक्सपोज करने की बात कर रहे थे, वो दही डब्बा आप भी एक्सपोज कर दो डब्बा को। फिर किसी ने उसके नीचे कमेंट किया, अब ये क्या है भाई। फिर किसी ने कमेंट किया, फैज़ी भाई लंबरदार और लई मार में क्या फ़र्क होता है, प्लीज़ ये समझा दो, मतलब क्या मतलब होता है इस बात का। तो किसी ने उसको ट्रस्ट ना करते हुए कहा है कि ये बस व्यूज़ के लिए है, ओपी कोई गेम कर रहे हैं हमारे साथ, जस्ट लाइक आमिर, इनके पास कुछ नहीं है। तो कोई हैरान होकर कह रहे हैं पुराना मजनू फ्रॉम मोदाहा क्वेश्चन मार्क, अरे भाई ये क्या हो रहा है आज सब में। तो कोई कमेंट करके कह रहे हैं आज दंगल होगा, और बहुत सारे हंसने वाले इमोजी लगाए हुए हैं। आगे बहुत सारे मस्खरी करने वाले कमेंट्स हैं। और उसके बाद फिर एक कमेंट है उनका जिन्होंने ये किया था। अब लोगों ने उनको मजनू भाई मजनू भाई कह के यहाँ पर जो है सवाल पूछने शुरू कर दिए हैं। तो उन्होंने एक और कमेंट किया है, वो भी हम आपके सामने पढ़कर बता देते हैं और स्क्रीनशॉट भी लगा रही हूँ, तो प्लीज़ स्क्रीन की तरफ देखिए। पूरे मोदाहा को पता है कि ये फ़नी छज्जे छज्जे लड़कियों के घरों में कूदा है और ये डब्बा की तो हम लौंडे क्या कहें, पूरे मोदाहा में इनके कारनामे पता है। neha faizi को एक्सपोज करो ना प्लीज़, डब्बा बनाओ ना video उन पर, फिर वो तुम्हारी लव स्टोरी खोलेंगे असली वाली, और उसका सारा किस्सा हम neha faizi को बता देंगे। तो एक यूज़र चुटकी लेते हुए कह रहे हैं, तुम आगे बढ़ो मजनू भाई, हम राज, तुम राज खोलो, हम तुम्हारे साथ हैं। तो एक यूज़र लिखते हैं, बोलो भाई बोलो, सारे राज खोलो। उन्हीं के नीचे चुटकी लेते हुए बहुत सारे लोग हैं। फिर एक और इम्पोर्टेंट कमेंट है, मैं स्क्रीनशॉट लगा रही हूँ, प्लीज़ वो भी चेक कीजिएगा। I know someone from Maudaha and Funny के बारे में सुना था कि he was sent by his parents to Saudi so that he will stop छिचोरे हरकतें हेयर।
He is well known छपरी इन his मोहल्ला। डब्बा की एक फ्रेंड के साथ चक्कर था फनी के साथ। She know that, मतलब वो जानती थी। She got choose to him after they broke up and it was ugly I guess. बहुत सारे कहानियाँ हैं भाई साहब। तो ये एक और कमेंट था जो कि पुष्टि करते हैं कि जो मोदाहा में ये किसी को जानते हैं जिनसे इनको ये सारी बातें पता चली हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इतनी सारी बातें हैं, उनमें कितनी सच्चाई है कितनी झूठ है, अब इस पर हम क्या ही कह सकते हैं। पर ये सारे पोस्ट या कमेंट तो झूठे नहीं हो सकते ना। तो एक इस तरह का कमेंट है, तो ठीक उसी के नीचे एक और कमेंट है जो कि इसको बात को डिनाई करते हैं और यकीन नहीं करते हुए ये कहते हैं ये डेफिनेटली कोई फेंकू है, कोई सबकी फिरकी ले रहा है। ऐसे ही और बहुत सारे कमेंट हैं, आप जाकर वहाँ कर चेक कर सकते हैं। देखिए ये तो ऑलरेडी बात है कि सब इनसे लव स्टोरी लव स्टोरी मांग रहे हैं और ये लव स्टोरी बताने का नाम ही नहीं ले रहे। अगर आपकी लव स्टोरी में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आप जो है ना बताना चाहें, और इतनी लोगों ने शादी से पहले लव स्टोरी बतानी शुरू कर दी थी जब ये डिक्लेयर कर दिया था आपने कि ये आपकी लव मैरिज है, यानी कि लड़का आपने छः सात आठ साल पहले खुद पसंद किया हुआ है, फिर आपके मम्मी पापा भाई भाभी सबने जो है रजामंदी दे दी है और अब रिश्ता फाइनल कर दिया है और अब आपकी शादी है। तो जब आपने ये अनाउंस किया था तभी से लोग आपसे लव स्टोरी लव स्टोरी मांग रहे हैं, कमेंट में भर रहे हैं। आप सारे कमेंट के हार्ट में और लाइक करके रिप्लाई करती हैं, but love story O M G, डेढ़ साल हो गया शादी को, लव स्टोरी नहीं आई, और इतने महीने रिश्ते की बात बताने के बाद रहा, शादी की तैयारी होती रही, तब लव स्टोरी नहीं आई। तब तो आपने ये कह के टाल दिया था कि लव स्टोरी बताने का मज़ा जब ही है जब दोनों लोग आमने सामने हो, साथ में हो, तब बताएं। आप तो भाई डेढ़ साल से आमने सामने हो, साथ ही रह रहे हो, अभी भी आपको लव स्टोरी बताने का मौका नहीं मिला। या लव स्टोरी में कोई झोल झाल है इसलिए नहीं बताना चाह रहे, या अभी उसकी स्क्रिप्ट तैयार नहीं हुई है। तो भाई ये जो अब किसी ने पोस्ट किया है और ये भी बताया है और ये भी बताया है कि टाटा में, भिलाई में, मोदाहा में, भोपाल में, मुंबई में कितने लव स्टोरी हैं, कि इसमें क्या पुष्टि है। भाई देखो ये तो हम कुछ नहीं कह सकते क्योंकि जिसके बारे में हमें जानकारी नहीं हो, जिसके पास पुख्ता सबूत नहीं हो, तो उस टॉपिक पे क्या ही कहा जा सकता है। लेकिन ये जो पोस्ट किया है किसी ने, इसको भी तो डिनाई नहीं किया जा सकता ना। ऐसे ही इनके भाई के बारे में सुनने के लिए आया था कि उनका भी कोई एक रिश्ता था, लेकिन उसके बारे में भी कोई क्लियरिटी नहीं है, तो उस पर भी मैं कुछ भी नहीं कहना चाहूँगी। लेकिन एटलीस्ट डब्बा के बारे में तो ये एक बीच में भी एक पोस्ट आया था कि कोई वहाँ पे उनका कोई रिश्ता था, किसी ने यही पोस्ट किया था कि कोई रिश्ता था जिसको इन्होंने छोड़ दिया था और ये उसके बाद मुंबई भाग कर आ गई थी, और उसके बाद तो कोई डायरेक्ट आया है और उसने अपने आप को इस तरह से ही अनाउंस करके ये बताया है, यहाँ पर एवन यहाँ पर लिख कर बोला है तुम्हारा पुराना मजनू फ्रॉम मोदाहा। अब ये क्या चीज़ है और इसमें कितनी सच्चाई है भाई हमें तो नहीं पता। आपको अगर कुछ लगता है और इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब जैसे कि ये तीनों ही मतलब दोनों भाई भाभी और डब्बा हमारी और अब तो फ़नी भी रेडिट पर हमेशा एक्टिवेट रहते हैं और हमेशा ही सारे कमेंट पढ़ते हैं, क्या चल रहा है आसपास उसके बारे में सब कुछ पता होता है। तो ये कैसे पॉसिबल नहीं है कि इनको इसके बारे में जानकारी ना हो। तो देखिए भाई, हमने तो स्क्रीनशॉट लगा दिया है क्योंकि हमें जानकारी कहाँ से मिली और क्रेडिट भी दे रहे हैं। तो ये जो आज का पॉडकास्ट है इसका पूरा क्रेडिट रेडिट को जाता है क्योंकि यह इन्फॉर्मेशन हमें वहीं से ही मिली है। तो भाई आपका क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। क्या ये जो बोल रहे हैं क्या उसमें सच्चाई है कहीं ना कहीं? देखिए मुझे ना कहीं ना कहीं लग रही है, इस वजह से नहीं कि मैं उनके ऊपर रिएक्शन देती हूँ या मैं उनके ऊपर रिव्यूज़ video बनाती हूँ, इसलिए क्योंकि इससे पहले भी एक बात आई थी कि कोई लड़का था जिसने नाम बदल लिया था, जिसने फेसबुक पे अपना नाम बदल लिया था और उसका साथ इनका कनेक्शन था, वो ईद मनाने के लिए साथ में आते थे, कुछ इस तरह की एक पोस्ट थी। और उसके बाद जो है ना फिर वो पोस्ट जो पुरानी धीरे धीरे हो गई, वो मामला ऐसी हो गया, लेकिन डब्बा ने उसके बारे में भी कोई आज तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी। तो इसके बारे में भी मुझे नहीं लगता कि वो पढ़ने के बाद भी इसके बारे में कोई आके इन्फॉर्मेशन देंगे। और देखिए, और अगर किसी पे किसी भी तरह का कोई गलत इल्ज़ाम लगाता है, ध्यान से सुनिएगा आप, कोई अगर किसी पे गलत इल्ज़ाम लगाता है या गलत चीज़ों के लिए कहता है तो डेफिनेटली उसको उसके लिए सवाल उठाना चाहिए। इवन जो भी कोई अगर बनता है ना आपको किसी भी तरह का कंप्लेन करना या फिर कोई भी अपना जो है आवाज़ ऊंची करना, वो करना चाहिए। जैसे कि अभी हमने लेटेस्ट देखा था कि नीतू के बारे में जब जो गलत चीज़ें थी वो सामने आ रही थी, मीम्स बन रहे थे, उल्टे सीधे उनके वीडियोस पोस्ट हो रहे थे, फ़ोटोज़ पोस्ट हो रहे थे, मॉब किया जा रहा था, तो उन्होंने ना केवल लखन ने एक, उन्होंने एक्शन लिया, उन्होंने एफआईआर कंप्लेन दर्ज कराई और उन्होंने भी उस पर कार्रवाई शुरू हो गई है। तो अगर ये कुछ ऐसा है तो इनको भी ऐसा करना चाहिए और सामने आना चाहिए, तो छुप कर बैठ क्यों जाना चाहिए। जो मैडम है वो भी अपने मासूम रिश्ते के बारे में इतने सारे पोस्ट, इतने सारे सवाल, लोग सब सवाल उठाते हैं, जितने भी रिएक्शन चैनल वाले हैं वो सब सवाल उठाते हैं। इवन अब तो जो आर्टिकल छपने लगे हैं ना, आर्टिकल में भी इतना आने लगा है, मतलब इतना बड़ा एबीपी न्यूज़ वाले हो गए या आज तक वाले हो गए, वो सब आर्टिकल में छाप रहे हैं। तो इस तरह से भी क्या इनकी जानकारी में नहीं आता होगा, क्या इनकी जो पीआर टीम है वो इनको नहीं बताती होगी? लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी ये कोई एक्शन नहीं लेते हैं। तो भाई उसका क्या रीज़न है? तो चलिए भाई, ये था एक रिएक्शन हमारा किस पर जो हमें एक पोस्ट मिली थी। तो आपका क्या कहना है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो subscribe कीजिएगा और इस पोस्ट में कितनी सच्चाई हो सकती है ये भी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट video में, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।